हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज इस बहुत छोटे से video में हम class 12th के बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन deep water का hindi में ट्रांसलेशन करेंगे। ये दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें देखा किस तरह विलियम डगलस स्विमिंग सीखना चाहते थे और उन्हें पानी से बहुत डर लगता था। उनकी लाइफ में कुछ ऐसी घटनाएं हो चुकी थीं। देखिए आगे वो क्या करते हैं। ओके, it seemed, ऐसा लगा, अ लॉन्ग वे डाउन, नीचे जाने का रास्ता बहुत लंबा था। Those 9 feet were more like 90, ये 9 फीट 90 फीट से कहीं ज़्यादा लग रहे थे। And before I touched bottom, इससे पहले मैं तली को छूता, my lungs were ready to burst, मेरे फेफड़े फटने के लिए तैयार थे। But when my feet hit bottom, लेकिन जैसे ही मेरे पैरों ने तली को ठोकर मारी या मैं टकराया, I summoned all my strength, मैंने अपनी सारी ताकत को इकट्ठा किया, and made what I thought was a great spring upwards, और प्रयास किया कि मैं एकदम उछल कर बाहर आऊँगा। I imagined I would bob to the surface like a cork, मैं ऐसा सोच रहा था कि मैं कॉर्क की तरह उछल कर बाहर आऊँगा। इंस्टीड, बजाय इसके, आई केम अप स्लोली, मैं धीरे धीरे बाहर आया। I opened my eyes, मैंने अपनी आंखें खोली, एंड सॉ नथिंग, और मुझे दिखाई कुछ नहीं दिया। बट वाटर, सिर्फ पानी। Water that had a dirty yellow tinge to it, पानी जो कि गंदे पीले रंग का था। आई ग्रू पैनिकी, मैं बहुत डर गया। आई रीच्ड अप, मैं बाहर आया, as if to grab a rope, जैसे कि मैं एक रस्सी पकड़ने वाला था। And my hands clutched only at water, लेकिन मेरे हाथों में सिर्फ पानी आया। I was suffocating, मेरा दम घुट रहा था। I try to yell, मैंने चीखने की कोशिश की, but no sound came out, लेकिन कोई आवाज़ बाहर नहीं आई। Then my eyes and nose came out of the water, तब मेरी आंखें और नाक पानी के बाहर आए, बट not my mouth, लेकिन मेरा मुंह बाहर नहीं आया। I fled at the surface of the water, मैंने पानी की सतह पर संघर्ष किया। स्वालोड एंड चोक्ड, पानी निगला और मेरा गला रुंध गया। I try to bring my legs up, मैंने अपने पैरों को बाहर निकालने की कोशिश की, but they hung as dead weights, लेकिन वो मृत शरीर की तरह भारी हो गए थे, लटक गए थे। पैरालाइज्ड एंड रिजिड, और एक तरह से बिल्कुल जाम हो गए थे, जकड़ गए थे। A great force was pulling me under, एक बड़ी ताकत मुझे नीचे खींच रही थी। आई स्क्रीम्ड, मैं चीखा, but only the water heard me, लेकिन मेरी आवाज़ सिर्फ पानी ने सुनी। I had started on the long journey, मैंने एक लंबी यात्रा प्रारंभ कर दी थी, to the bottom of the pool, pool की तली तक जाने के लिए।
I struck at the water, मैं पानी से टकराया। एज I went down, जैसे ही मैं नीचे गया। एक्सपेंडिंग माई स्ट्रेंथ, अपनी शक्ति को बढ़ाते हुए। एज वन, जैसे कि कोई इन ए नाइटमेयर, डरावने सपने में, फाइट्स माने लड़ता है, एन इररेस्टिबल फोर्स, एक अनजानी शक्ति से। I had lost all my breath, मेरी साँसें, अ, मेरे काबू में नहीं थीं। माई लंग्स एज्ड, मेरे, अ, फेफड़ों में दर्द हो रहा था। माई हेड थ्रोब्ड, मेरा सर चकराया। I was getting dizzy, मुझे चक्कर आ रहे थे। But I remembered the strategy, लेकिन मुझे योजना याद थी। I would spring from the bottom of the pool, मैं पूल के यानी कि उस ताल की तली से उछलूँगा। And come like a cork to the surface, और तली पर कॉर्क की तरह आऊँगा। I would lie flat on the water, पानी पर चपटा लेट जाऊँगा। Strike out with my arms, और अपने हाथों से संघर्ष करूँगा, चलाऊँगा। And thresh with my legs, और अपने पैरों को भी चलाऊँगा, पानी काटूँगा। Then I would get to the edge of the pool and be safe, और उसके बाद मैं पूल के किनारे पहुँच जाऊँगा और सुरक्षित हो जाऊँगा। I went down, down मैं नीचे जाता रहा। एंडलेसली, अंतहीन। I opened my eyes, मैंने अपनी आँखें खोली। Nothing but water with a yellow glow, कुछ नहीं दिखाई दिया सिवाय पानी के। एक हल्की सी पीली दीप्ति दिखाई दी। डार्क वाटर, बिल्कुल अंधकार में पानी। That one could not see through, जिसके पार कोई कुछ नहीं देख सकता। And then sheer stark terror seized me, मुझे किसी और ने नहीं, सिर्फ आतंक ने कस के पकड़ रखा था। Terror that knows no understanding, आतंक जो कुछ भी समझता नहीं है, सारी समझ ख़त्म कर देता है। Terror that knows no control, आतंक जिस पर किसी का नियंत्रण नहीं है, जो इसे मानता नहीं। Terror that no one can understand, आतंक जो कोई नहीं समझ सकता। Who has not experienced, जिसने इसका अनुभव ना किया हो। I was shrieking under water, मैं पानी में जोर जोर चीख रहा था। I was paralyzed under water, और मैं पानी के अंदर एक तरह से अशक्त और निस्तेज हो गया था। Stiff rigid with fears, डर से मैं कड़ा और कठोर हो गया था। Even the screams in my throat, यहाँ तक कि मेरे गले से चीखें भी वर फ्रोजन, जम गई थीं। ओनली माई हार्ट, केवल मेरा हृदय, and the pounding in my head, और मेरा सर, इनकी आवाज़ें ही सेड कह रही थीं that I was still alive, कि मैं अभी भी जिंदा हूँ। And then in the midst of the terror, और तभी इस आतंक और डर के बीच में came a touch of reason, एक युक्ति सूझी। I must remember to jump, मुझे याद रखना चाहिए था कूदना। When I hit the bottom, जब मैं तली से टकराऊं। एटलीस्ट कम से कम I felt the tiles under me, मैंने अपने पैरों के नीचे टाइल्स को महसूस किया। My toes Reached out as if to grab them, मेरे जो पैर के अंगूठे थे वो वहाँ पहुँचे इन चीज़ों को पकड़ने के लिए। I jumped with everything I had, अपनी पूरी कोशिश से, अपने पूरे ज़ोर से मैंने कूदने की कोशिश की, मैं कूदा। But the jump made no difference, लेकिन इस कूदने से कोई लाभ नहीं हुआ, कोई अंतर नहीं पड़ा। The water was still around me, पानी अभी भी मेरे चारों ओर था। I looked for ropes, मैंने रस्सियों के लिए देखा, लैडर सीढ़ियों को ढूंढा, वाटर विंग्स पानी के पंखों को, जल पंखों को तलाशा। नथिंग बट वाटर, लेकिन सिवाय पानी के कुछ नहीं मिला। A mass of yellow water held me, पीला पानी का एक ढेर मेरे चारों ओर था। Stark terror took an even deeper hold on me, भयंकर आतंक ने मुझे और जोर से जकड़ लिया। Like a great charge of electricity, जैसे बिजली का बहुत बड़ा एक करंट लगा हो। I shook and trembled with fright, मैं कांप रहा था, कपकपा रहा था डर से। My arms would not move, मेरे हाथ नहीं हिल रहे थे। My legs would not move, मेरी टांगें नहीं हिल रही थीं। I try to call for help, मैंने मदद के लिए चीखने की कोशिश की। To call for mother, mother माँ के लिए आवाज़ लगी। नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ भी हुआ नहीं। एंड then, और तब स्ट्रेंजली, अद्भुत ढंग से, विचित्र ढंग से, देयर वाज लाइट, प्रकाश हुआ। I was coming out of the awful yellow water, मैं उस बहुत बुरे पीले पानी से डरावने बाहर आ रहा था। At least my eyes were, कम से कम मेरी आँखें। My nose was almost out too, और मेरी नाक पूरी तरह से बाहर थी। Then I started down a third time, और तब मैंने तीसरी बार नीचे जाना शुरू किया। आई सक्ड फॉर एयर, मैंने वायु को चूसना चाहा। एंड गॉट वाटर, और पानी मिला। The yellowish light was going out, अब वो पीली रोशनी जा रही थी। देन ऑल एफर्ट्स सीज्ड, तब सारे प्रयास समाप्त हो गए। आई रिलैक्स्ड, मैं शांत हो गया। Even my legs felt limp, यहाँ तक कि मेरे पैर भी थक गए। And a blackness swept over my brain, और मस्तिष्क पर एक कालिमा छा गई। इट विप्ड आउट फियर, सारा डर चला गया, गायब हो गया। इट विप्ड आउट टेरर, सारा आतंक भी चला गया। There was no more panic, अब कोई घबराहट नहीं थी। It was quiet and peaceful, बड़ी शांति और खामोशी थी। Nothing to be afraid of, डरने की कोई बात नहीं थी। दिस इज़ नाइस, बड़ा अच्छा था। टू बी ड्राउजी, नींद में होना या उनीदा होना। टू गो टू स्लीप, सोने के लिए जाना। नो नीड टू जंप, कूदने की अब कोई आवश्यकता नहीं। टू टायर्ड टू जंप, इतना थक चुका था कि अब कूद भी नहीं सकता था। It's nice to be carried gently, धीरे धीरे उतरना बड़ा ही अच्छा था। To float along in space, जैसे शून्य में जाना, अंतरिक्ष में जाना। टेंडर आर्म्स अराउंड मी, कोमल भुजाएं मेरे इर्द गिर्द थीं। टेंडर आर्म्स, कोमल भुजाएं, लाइक मदर्स, जैसे माँ की। Now I must go to sleep, अब मुझे सो जाना चाहिए। आई क्रॉस टू ओब्लिवियन, मैंने विस्मृति पाली थी। And the curtain of life fell, और जीवन का पर्दा गिर गया था। द नेक्स्ट, अगली बात आई रिमेंबर, जो मुझे याद है, आई वाज लाइंग, मैं लेटा हुआ था, ऑन माई स्टोमक, पेट के बल, बिसाइड द पूल, ताल के निकट, वॉमिटिंग, उल्टी कर रहा था। द चैप दैट थ्रू मी, वो लड़का जिसने मुझे फेंका था, इन अंदर वाज सेइंग, कह रहा था, but I was only fooling, मैं तो केवल मजाक कर रहा था। समवन सेड, किसी ने कहा, द किड नियरली डाइड, ये लड़का तो मरने ही वाला था। बी ऑल राइट नाउ, अब सब कुछ ठीक करो। लेट्स कैरी हिम, आओ इसे ले चलें, to the locker room, locker room. So friends, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कहानी का बचा हुआ भाग हम अगली वीडियो में ट्रांसलेट करेंगे। तब तक bye, take care, lots of love.